सब्सक्राइबर्स की संख्या न बढ़ने से परेशान Netflix ने कुछ देशों में अपने सब्सक्रिप्शन प्लान की कीमत घटाने की घोषणा की है। बढ़ती प्रतिस्पर्धा यानी कंपटीशन और अमेरिका कनाडा में स्थायित्व आने के बीच सब्सक्राइबर्स ग्रोथ को बनाए रखने के लिए Netflix ने ये नया कदम उठाया है। Middle East, Sahara African, Latin America और एशिया के कुछ देशों में दाम घटाए जाएंगे। भारत में भी Netflix के दाम घट सकते हैं। आप Netflix चलाते हैं या नहीं चलाते, comment बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। Ptron ने क्राउन कंट्रोल और बेहतरीन ब्राइटनेस वाली calling smart watch X twelve N को लॉन्च किया है। इसकी कीमत ग्यारह सौ निन्यानवे रुपये है। इसमें कई pre installed watch face, built in game, full touch, 2.5D curved display और रोटेटेबल क्राउन कंट्रोल जैसे फीचर्स हैं। मल्टी स्पोर्ट मोड और पाँच दिनों की बैटरी लाइफ जैसी खास विशेषताओं के साथ इसको उपयोग करना भी बेहद आसान है। बेंगलुरु की ईवी स्टार्टअप कंपनी रिवर ने अपना नया electric scooter इंडी लॉन्च किया है। ये स्कूटर फुल चार्ज पर 120 किलोमीटर तक का रेंज देगा। इसकी शुरुआती कीमत सवा लाख रुपए है, एक लाख पच्चीस हज़ार रुपए है। ई स्कूटर में चार किलोवाट क्षमता वाले बैटरी पैक के साथ 6.7 किलोवाट पावर वाली इलेक्ट्रिक मोटर दी गई है। स्कूटर 3.9 सेकंड में 40 किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड को पकड़ सकता है। इसकी बैटरी को 5 घंटे में 80% तक चार्ज किया जा सकता है। इस बार गर्मियों में बिजली के दाम बहुत ज़्यादा बढ़ सकते हैं। अधिक लागत वाली बिजली उत्पादन कंपनियों को बाजार में महंगी बिजली बेचने की अनुमति मिल गई है। ये कंपनियां पचास रुपये प्रति यूनिट पर एनर्जी एक्सचेंज पर बिजली बेच सकेंगे। केंद्रीय बिजली नियामक आयोग ने गर्मी में बिजली की पर्याप्त आपूर्ति सुनिश्चित करने के लिए ये मंजूरी दी है। घर से बाहर रहने वालों को अब किफ़ायती दामों पर घर जैसा खाना, घर जैसा भोजन मिल सकेगा। ऑनलाइन खाना ऑर्डर करने वाली कंपनी जोमेटो ने एवरीडे के नाम से एक नई सेवा शुरू की है। इसमें घर पर बने पौष्टिक भोजन की आपूर्ति की जाएगी। जोमेटो इसके लिए होम शेफ को अपने प्लेटफॉर्म से जोड़ेंगे। फिलहाल ये सेवा केवल गुरुग्राम में ही शुरू की गई है, तो जो गुरुग्राम के लोग हैं वो इसका लाभ उठा सकते हैं।